नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। बात करेंगे महाराष्ट्र में जो सियासत गरमाई हुई है, उस बीच लगातार शिंदे खेमे को गद्दार धोखेबाज कहा जा रहा है और आदित्य ठाकरे ने जो बातें कही वो और ज्यादा दंग कर देने वाली हैं। उन्होंने अपनी मां रश्मि ठाकरे का जिक्र करते हुए ये कहा कि वो पिता uddhav thackeray के लिए ये कहते थे कि मेरे पिता चौबीस चौबीस घंटे काम किया करते थे और हमेशा ही वो राजनीति की बात करते थे, कोई पारिवारिक बात करते ही नहीं थे, चाहे मातोश्री हो या वर्षा आवास हो, वहां पर हमेशा ही वो करते थे राजनीति की बात। लेकिन बगावत हुई उनके खिलाफ, उनके विधायकों ने धोखा दिया और अब वो सब अपने आप को गद्दार और धोखेबाज मानने को तैयार नहीं। उनको सब कुछ दिया गया जो उनको मिलना चाहिए था, टिकट चुनाव से लेकर यहां पर जितनी भी उनकी राजनीतिक मंशा थी वो सब उनको दी गई, लेकिन आज हमारे ही खिलाफ गद्दारी करी। किस वजह से? यह आरोप लगाते हुए कि एनसी, एनसीपी और कांग्रेस का गठबंधन सही नहीं था, अब महाविकास अघाड़ी सरकार सही नहीं थी, तो उस वक्त भी क्या आप सो रहे थे? उस वक्त आप सब तो मौजूद थे ना। आदित्य ठाकरे ने ये मुद्दे बहुत ज्यादा गरमाए हैं और लेकर चलते हैं आपको आदित्य ठाकरे के उन्हीं बयानों की तरफ कि किस तरीके से यहां पर तमाम निशाने साधे। सीएम शिंदे पर भड़के आदित्य ठाकरे, गद्दारी के लगाए आरोप। और यह भी कई कह सकते हैं कि कल का ही मामला, और जिस तरीके से आदित्य ठाकरे ने कहा कि यदि आप देशद्रोही नहीं होते तो मैं आपको आपके आरोपों और सवालों का जवाब देता। बता दें कि नासिक से एकनाथ शिंदे गुट के विधायक सुहास कांडे ने आज ही ऐलान किया था कि वह आदित्य ठाकरे से सवाल पूछने जा रही हैं। ऐसे में आदित्य ठाकरे के बयान को उन्हें जवाब के तौर पर देखा जा रहा है। इस मौके पर आदित्य ठाकरे ने बागी विधायकों को एक बार फिर से देशद्रोही करार दिया। उन्होंने सवाल दागते हुए कहा कि एक अच्छे मुख्यमंत्री, एक अच्छे आदमी के साथ जो किया गया वह क्या वह सही था? उन्हें बताना चाहिए कि क्या इस तरह से विश्वासघात करना सही है या पीठ में खंजर जो घोंपना चाहिए था। मुश्किल वक्त में दिया धोखा, ये बात साफ कही। उन्होंने कहा कि उन्होंने हमारी पीठ में खंजर घोंपा, मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया, लेकिन टिकट दिया हमने, हमारे लिए प्रचार किया, लेकिन हमने कहीं ना कहीं उसकी पीठ में छुरा क्यों घोंपा, ये उनको सोचना चाहिए। आदित्य ठाकरे ने बागी विधायकों और शिंदे से सवाल किया। उन्होंने कहा कि उद्धव साहब चौबीस घंटों में काम में लगे रहते थे। उन्होंने ढाई साल में का एक एक पल जनसेवा के लिए बख्शा। कभी कभी मैं अपनी मां के पास जाता तो इस बारे में बहस करता था कि मैं उन्हें बहुत सी बातें बताना चाहता था, लेकिन uddhav thackeray हमेशा बैठकों में, कामों में व्यस्त रहते थे। काम की बात करो, इसके अलावा कोई और बात मत करो, uddhav thackeray यही कहते थे आदित्य ठाकरे से। आदित्य ने कहा कि जिस दौरान उनकी सर्जरी हुई थी उसी दौर मुझे एक सम्मेलन के लिए स्कॉटलैंड जाना पड़ा। मैंने उनसे पूछा कि पापा आपका ऑपरेशन हुआ है, क्या ऐसे मुझे स्कॉटलैंड जाना चाहिए? उस पर उद्धव साहब ने कहा कि आदित्य मेरी चिंता मत करो, आप महाराष्ट्र के मंत्री और उसके मुताबिक ही काम करो। अब ये सारी बातें यहां पर निकलकर सामने आ रही हैं एकनाथ शिंदे के खिलाफ, बागी विधायकों के खिलाफ। तो सीधी धमकी, सीधी खुली चुनौती दे दी, क्योंकि बागी विधायक शिंदे खेमे के कई सारे विधायक आदित्य से ये सवाल पूछना चाहते हैं कि आप देशद्रोही किस मामले पर कह रहे हो? आप कह रहे हो कि हम इस्तीफा दे दें और चुनाव का सामना करें, चुनाव होगा तब सामना कर लेंगे।
लेकिन अभी तो यहाँ पर राज्य में आप कैसे वापसी करेंगे, अपने गढ़ तो मजबूत कर लो, एक किलाबंदी तो कर लो। इसके बाद आदित्य ठाकरे ने यहाँ पर तमाम बातें कहते हुए चुप्पी साध ली है। लेकिन अब आदित्य की खुली चुनौती है कि इस्तीफा दो और मध्यावधि चुनाव का सामना करो। खुली धमकी भी कह सकते हैं इसे और खुला ऐलान भी कह सकते हैं। लेकिन आदित्य के क्या इन ऐलान की इन बातों का स्वीकार करेगा शिंदे गुट? क्या एकनाथ शिंदे आदित्य को मुंह तोड़ जवाब खुद ही अपने दम से मातोश्री पहुंच कर देंगे या नहीं, देखना दिलचस्प होगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।